गर्मी के मौसम में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ठंडा ठंडा रबड़ी वाला falooda. हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है पायल और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए जल्दी से हम लोग रबड़ी वाला falooda बना लेते हैं, जिसके लिए सबसे पहले हम इसकी सेवैयाँ तैयार करेंगे। यहाँ पैन में एक से डेढ़ कप हम पानी ले लेंगे, फ्लेम को हाई पर रखेंगे और जो पानी है उसे अच्छे से उबलने देंगे। जब पानी में उबाल आ जाएगा हम इसमें सेवई डाल देंगे। ये जो नॉर्मल पतली वाली सेवैयाँ होती है ना, मैंने वही वाली ली है। तो इसे दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम पर हम अच्छे से उबाल लेंगे। जल्दी उबल जाती हैं, ये सॉफ्ट हो जाती हैं। जब ये उबल जाएंगी तब हम इसे छान लेंगे, पानी को अलग कर देंगे और ये जो छनी हुई सेवैयाँ हैं इसे हम डाल देंगे पानी में। चाहे तो नॉर्मल पानी ले लीजिए या फिर ठंडा पानी ले लीजिए, क्योंकि इसे अल्टीमेटली हमें डालना तो फ्रिज में ही है ठंडा करने के लिए। आप इसे आराम से एक दो दिन तक रख सकते हैं, ख़राब नहीं होती। आगे बढ़ते हैं, अब हम रबड़ी बनाएंगे। रबड़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक लीटर दूध। दूध जो है वो फुल क्रीम दूध हमने ले लिया है। दूध अब हम चलाएंगे, हर थोड़ी थोड़ी देर में चलाएंगे, फिर रुक जाएंगे, फिर थोड़ी देर बाद चलाएंगे, फिर रुक जाएंगे। लगभग एक मिनट का गैप देंगे और दो तीन मिनट चलाएंगे। और जो दूध जो है वो साइड में चिपक जाता है ना कभी-कभी, तो उसे भी हम निकालते रहेंगे। इससे जो हमारा दूध है, जो हमारी रबड़ी है, वो काफ़ी मलाईदार बनेगी। फ्लेम को आप मीडियम पर रखिएगा। सबसे पहले हमें दूध को आधा करना है और मीडियम फ्लेम रखेंगे तो दूध आधा होने में पंद्रह मिनट लग जाएंगे। तो पंद्रह मिनट के बाद जो आप देख सकते हैं दूध आधा हो गया है। साइड से भी हम मलाई को निकालते जा रहे हैं ताकि जो दूध है वो काफ़ी अच्छा क्रीमी हो जाए। तो जब दूध आधा हो जाएगा तब हमें क्या करना है, इसमें चीनी डालना है। चार चम्मच हमने चीनी का इसमें इस्तेमाल किया है। इसके साथ ही थोड़ी सी इलायची डाल दी है और इसके साथ ही हमने केसर भी डाल दिया है जो थोड़े से दूध में भिगो के रखा था। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, वरना आप स्किप कर सकते हैं। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है और उसके बाद हर थोड़ी-थोड़ी देर में चलाते रहना है और पाँच मिनट तक हमें इसे और पकाना है। लगभग पाँच मिनट के बाद आप देखेंगे दूध और गाढ़ा हो गया है और मलाईदार हो गया है। तो हमें क्या करना है, बस इसे एक बार और मिक्स करना है, गैस को बंद कर देना है। उसके बाद इस मिक्सचर को हम पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे। ये देखिए मिक्सचर ठंडा हो गया है, थोड़ा और गाढ़ा भी हो गया है और मलाईदार तो है ही, ये आप देख सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो आधा मिक्सचर है इसे हम डाल देंगे एक कंटेनर में। पूरा नहीं डालना है, आधा ही डालना है।
उसके बाद हम इस कंटेनर के ढक्कन को बंद कर देंगे, इसे फ्रीज़र में रख देंगे छः आठ घंटे के लिए ताकि इसकी kulfi बढ़िया जम जाए। बाकी का जो मिक्सचर है ये है हमारी रबड़ी, इसे हम फ्रिज में रखेंगे ठंडा होने के लिए। कंटेनर को फ्रीज़र में और इसे फ्रिज में रखना है। छः आठ घंटे हो चुके हैं और ये जो हमारी kulfi है वो बहुत बढ़िया जमकर तैयार हो गई है। तो इसे हम इस तरीके से डीमोल्ड कर देते हैं और ये आप देखिए बढ़िया सी kulfi जमकर तैयार है। इसे हम काट लेते हैं। ये जो kulfi है इसे मैं छोटे-छोटे स्क्वायर्स में काट रही हूँ, छोटे-छोटे क्यूब्स कर रही हूँ। आपकी जैसी इच्छा हो आप उसे उस शेप में काट सकते हैं। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही सॉफ्ट kulfi बनी है। हमने थोड़ी बहुत वैसे भी खाकर देख ली थी तो बहुत बढ़िया टेस्ट आया है इसका। तो kulfi तैयार है, सारी तैयारियां हो गई हैं। ग्लास भी हमने रख दिया है। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच रूह अफ़ज़ा यानी कि रोज़ सिरप का। इसके साथ ही इसमें हम डाल देंगे हमारी सेवई जो हमने बॉईल करके रखी थी, दो चम्मच डाले हैं। इसके साथ ही दो तीन क्यूब्स हमने हमारी kulfi के डाले हैं। kulfi के ऊपर दोबारा एक चम्मच हम डाल देंगे रूह अफ़ज़ा का। जैसे असेंबल करना है आप वैसे कर सकते हैं, हमने हमारे हिसाब से किया है। अब हम इसमें डाल देंगे ठंडी ठंडी रबड़ी जो हमने फ्रिज में रखी थी ठंडा होने के लिए। ऊपर से दोबारा हमने kulfi डाल दी है जो कि टिकने को तैयार नहीं है, रबड़ी में डुबकियाँ लगा रही है। साथ ही ऊपर से हमने थोड़े से काजू बादाम और टूटी फ्रूटी डाल दिया है। तो लीजिए, ठंडा ठंडा rabri falooda बनकर एकदम बढ़िया से तैयार है। I hope ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में इसे शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद जो बेल आइकन आएगा उसे भी ज़रूर से प्रेस कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।